दोस्तों नमस्कार। 3 दिसंबर का इंतजार सुप्रीम कोर्ट को है, या फिर यह कहें 3 दिसंबर का इंतजार सुप्रीम कोर्ट को भी है। लेकिन एक सवाल हर जहन में उठेगा कि राज्यों के चुनाव हैं और उसका परिणाम है, इसका इंतजार सुप्रीम कोर्ट को क्यों हो सकता है? क्या वाकई सुप्रीम कोर्ट इस दौर में राजनीति से बहुत प्रभावित है? क्या वाकई इस दौर में राजनीतिक सत्ता ने सुप्रीम कोर्ट पर भी नकेल कस रखी है? क्या वाकई इस दौर में सुप्रीम कोर्ट के भीतर जो मामले रुके हुए फैसले की तर्ज पर हैं, क्या उस पर फैसला आ जाएगा? और इंतजार 3 दिसंबर का है। 3 दिसंबर 5 राज्यों के चुनाव परिणाम की तारीख, और इस तारीख का मतलब यह है कि आने वाले वक्त में भारत की राजनीति की दिशा क्या होगी। और 2024 के चुनाव को लेकर भारत में मोदी सत्ता और दूसरी तरफ विपक्ष या कहें इंडिया, इन दोनों की राजनीतिक बिसात यह 3 दिसंबर पर क्या अटकी हुई है? आज सवाल राजनीति का नहीं होगा, आज सवाल सुप्रीम कोर्ट का होगा। 3 दिसंबर का इंतजार और 3 फैसले सुप्रीम कोर्ट में रुके हुए हैं। रुके हुए फैसलों पर फैसला आना क्या भारत की राजनीति में सबसे बड़ा बदलाव ला सकता है? क्या ये 3 फैसले ऐसे हैं जिसके जरिए भारत की राजनीति एक झटके में बदल जाएगी? ध्यान दीजिए तो इन 3 फैसलों के इर्द गिर्द मोदी सत्ता की सांसें अटकी हुई हैं और इन तीनों फैसलों को बार-बार तारीख दर तारीख दी भी गई और हर बार यह कहा गया कि फैसला अब आ जाएगा। और ये तीनों परिस्थितियां भारत की राजनीतिक स्थितियों को उजागर करती है। इन 3 फैसलों के भीतर भारत की इकोनॉमी और कॉरपोरेट का सत्ता के साथ जो क्रोनी कैपिटलिज्म का साथ है उसको उजागर करती है। इन 3 फैसलों के भीतर भारत के सबसे बड़े कॉरपोरेट की हिस्सेदारी और शेयर बाजार में मैनिपुलेशन का खेल वह भी इससे प्रभावित है। और खास बात तो यह है कि इन 3 मसलों को लेकर सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भर की नजर भारत पर इसलिए है क्योंकि एक तरफ दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में विधायकों की खरीद फरोख्त और सत्ता परिवर्तन भी हो सकता है, यह दुनिया के बड़े-बड़े अखबारों में महाराष्ट्र में शिवसेना का टूटना और उसके बाद एनसीपी के भीतर भी एक गुट का निकलकर bjp के साथ खड़े हो जाना, लेकिन इलेक्शन कमीशन की खामोशी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का बार-बार तारीख देते चले जाना। और इसके बाद की परिस्थिति में आइएगा तो याद कीजिए जनवरी के महीने में जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, उसके बाद दुनिया भर में कितना बवाल मचा। दुनिया भर के कई बैंकों ने रोक लगा दी कि अब इन्वेस्टमेंट अडानी की कंपनियों पर नहीं होगा।
लेकिन हमारे यहां यानी भारत के भीतर सेबी कई तारीखों के साथ अपनी रिपोर्ट को सौंपने में महीने दर महीने की मांग करती चली गई और जब पूरी रिपोर्ट सामने आ गई, बावजूद इसके तारीख फिर मिल गई। और इन सब के बीच अंतर्राष्ट्रीय मंच पर राइटर्स की भी रिपोर्ट आती है कि देखिए भारत में डीआरआई वह भी कह रहा है कि कोयले की आवाजाही में उसकी कीमत में और उसके जरिए भारत के कंज्यूमर पर कितना बोझ बढ़ा, उन सब की रिपोर्ट निकल कर आती है और डीआरआई कहती है अब निचली अदालत के फैसलों को रोकना चाहिए और यह काम सुप्रीम कोर्ट को करना होगा, जहां निचली अदालत कहती है कि दरअसल कोयला की आवाजाही को लेकर कोई दस्तावेज देने की जरूरत अडानी कंपनी को नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के भीतर खामोशी बरती जाती है और हाल में सबसे बड़ा मुद्दा तो electrolbond का है। यह एक अजीबोगरीब स्थिति है कि सरकार नहीं चाहती है इस देश में कौन पैसा देता है पॉलिटिकल पार्टी को, और इस देश की जनता चाहती है कि ट्रांसपेरेंसी तो रहनी चाहिए। और ये तीनों फैसले अटके हुए हैं। महाराष्ट्र चुनाव को लेकर महाराष्ट्र के भीतर की परिस्थितियां इतनी नाजुक हो जाएगी किसी ने नहीं सोचा था। electrolbond को लेकर सुप्रीम कोर्ट जिस दिशा में बढ़ रहा है वो सिवाय समय काटने के कुछ नहीं है। और हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद अडानी कांड और उस पर बैठ जाना, फैसला ना देना, हमें लगता है आज हर उस तीन फैसलों के रुकी हुई परिस्थितियों को समझने की कोशिश भी कर लीजिए और उसके बाद इस कलई को भी खोल लीजिए कि आखिर 3 दिसंबर का इंतजार सुप्रीम कोर्ट को क्यों है और कितना राजनीतिक दबाव या सत्ता का दबाव इस दौर में तमाम इंस्टीट्यूशंस पर अगर है तो क्या यह सुप्रीम कोर्ट पर नहीं है? बात कहीं से भी शुरू कीजिए, लेकिन शुरुआत में इस बात को समझना होगा, दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में महाराष्ट्र के भीतर जो कुछ होता है उस पर सुप्रीम कोर्ट जब फैसला देता है तो खुले तौर पर कहता है कि वहां के मुख्यमंत्री गैर कानूनी तरीके से सत्ता में बैठे हुए हैं। वह खुले तौर पर कहता है कि महाराष्ट्र के राज्यपाल की भूमिका गैर कानूनी थी। राज्यपाल का मतलब वह राष्ट्रपति के नुमाइंदे के तौर पर राज्यों में उनकी नियुक्तियां होती हैं। तो राज्यपाल, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री का होना, प्रधानमंत्री का प्रभावित होना, सत्ताधारी राजनीति, सब कुछ गैर कानूनी, लेकिन उसके बावजूद भी फैसला नहीं। और फैसला देने के लिए जो विधानसभा अध्यक्ष को अधिकार दिए जाते हैं वो बार-बार चीजों को टालते चले जाते हैं। 5 साल के लिए कोई सत्ता चुनी जाती है, जरा कल्पना कीजिए 1.5 साल का वक्त एक ऐसी सत्ता और ऐसे व्यक्ति के हाथ में महाराष्ट्र के भीतर जिसकी अपनी राजनीतिक जमीन किस पार्टी से जुड़ी है कोई नहीं जानता है, जो किस रूप में कितने तरीके से अपनी शिवसेना को छोड़कर bjp के साथ खड़े हो गए और bjp ने उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने बार-बार जो नार्वेकर हैं, वहां के जो विधानसभा अध्यक्ष हैं, उनको बार-बार राहुल नार्वेकर को वक्त दिया कि आप बताइए। और उसके बाद डेट बढ़ते बढ़ते स्थिति यह भी आ गई कि अटॉर्नी जनरल तक ने कहा हम जाते हैं और दीपावली की छुट्टी के बाद जरूर फैसला हो जाएगा, लेकिन स्थितियां नाजुक होती चली गई। अब आप सोचिए, 31 दिसंबर 2023 को एमएलए की अयोग्यता पर शिवसेना का हिस्सा क्या था और असल शिवसेना से निकलकर जो अपनी शिवसेना बना चुके हैं उस पर इलेक्शन कमीशन अफरा तफरी में चीजों को आगे बढ़ा देता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट वक्त दर वक्त देता है। किस बात का डर है? क्या सुप्रीम कोर्ट का मतलब सिर्फ इतना है कि समय जाहिर किया जाए, या इस बात का जिक्र है कि चलिए एक वक्त रंजन गोगोई थे, इस वक्त डीवाई Chandrachud है, लेकिन वक्त इस देश का जाहिर हो रहा है। इस दिशा में क्या किसी ने सोचा? जब कुछ चीजें गैर कानूनी हैं और सुप्रीम कोर्ट इस बात को कह रहा है तो फिर उसकी व्याख्या कौन करेगा? जाहिर तौर पर सुप्रीम कोर्ट से बड़ी ताकत किसी भी संस्था के पास नहीं है जो बता पाए कि कानूनी क्या है और गैर कानूनी क्या है, और अगर गैर कानूनी है तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है। लेकिन बावजूद इसके वक्त दिया गया और स्पीकर ने कहा कि देरी में कोई दिलचस्पी नहीं, लेकिन जल्दबाजी भी वह नहीं करेंगे। 5 साल की सरकार में अगर 1.5 साल, जो कि दिसंबर में पूरे होंगे एकनाथ शिंदे के, उस दौर में वह राज्य के मुख्यमंत्री बने रहे और उसके बाद पता चले कि नहीं, ये बुरे तरीके से गैर कानूनी ही नहीं, खरीद फरोख्त और जिस तरीके से चीजों को बांटा गया और ये सारी चीजें होती चली गई, इस पर कोई नजरिया, कोई ध्यान किसी ने क्यों नहीं दिया? लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फैसला नहीं सुनाया, सुप्रीम कोर्ट ने बार-बार वक्त दिया। और याद कीजिए तो जून 2022 की यह घटना है जिस बात का जिक्र महाराष्ट्र में होता है। उसके बाद मई 2023 में संविधान पीठ ने सुप्रीम कोर्ट में बैठकर अपना फैसला तक दे दिया, लेकिन उसके बावजूद भी स्थिति जस की तस है। तो क्या पहली बार इस देश के भीतर में राजनीतिक सत्ता की ताकत इतनी ज्यादा है, या राजनीतिक सत्ता चुनाव के मैदान में अगर हारती हुई दिखाई देगी तो सुप्रीम कोर्ट जागृत होगा? यह भी एक सवाल है। क्या यकीनी तौर पर 3 दिसंबर का इंतजार 5 राज्यों के चुनाव परिणामों से जुड़ा है।
और चुनाव परिणाम bjp के आने वाले वक्त की सियासत से जुड़े हैं और यह सियासत 2024 की दिशा में जाती है। तो क्या इंतजार इसी बात को लेकर है, इसीलिए लगातार इस बात को देरी हो रही है या फिर टाला जा रहा है? और अब इंतजार की घड़ी जब नजदीक आती जा रही है तो 3 दिसंबर सबसे महत्वपूर्ण है। लेकिन एक क्षण के लिए एक दूसरे मामले को इसके साथ लाकर खड़ा कर दीजिए। यह मामला ज्यादा महत्वपूर्ण है। यह मामला इस देश के भीतर में ब्लैक मनी को व्हाइट करने का है, यह मामला करप्शन को आश्रय देने का है, यह मामला क्रोनी कैपिटलिज्म का है, यह मामला बड़ी तादाद में घूस देने का है, रिश्वत देने का है, लेकिन उस पर भी खामोशी बरती गई। electrolbond को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा है और 2 हफ्ते का वक्त इलेक्शन कमीशन को दे दिया कि आप ही रिपोर्ट जरा हमको बताइए, जो बात कही जा रही है उसमें कितनी सच्चाई है और उसके फैक्ट्स एंड फिगर क्या हैं। electrolbond का मतलब क्या होता है? electrolbond का मतलब बहुत साफ है। इस देश के जो भी बड़े रईस, कॉरपोरेट, इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेस पर्सन जो भी हैं, वह electrolbond खरीदते हैं और उसको वह उस पार्टी के हिस्से में खरीदते हैं जिस पार्टी के पास यह चला जाता है। 2019 में ही यह मामला सबसे पहले उठा था और 2019 में एक डाटा है, बड़ा महत्वपूर्ण डाटा है यह। उस वक्त में अगर आप इलेक्शन कमीशन से जो डाटा निकल कर आया या सेंटर फॉर जो मेडिक स्टडीज जो है, इलेक्शन जो सीएमआई जो सीएमएस है, सेंट्रल फॉर मीडिया स्टडीज, उसने 2019 को लेकर बताया था 55,000 करोड़ रुपए चुनाव में खर्च हुए। सवाल है कि उस 55,000 करोड़ में से bjp के पक्ष में 50% से ज्यादा पैसा था और 2019 का चुनाव में इतना पैसा कहां से आया? और उसके बाद राज्य दर राज्य जो विधायकों की खरीद फरोख्त होती है वो पैसा कहां से आता है? राजनीतिक समर्थन चाहिए तो उसमें पैसा देना पड़ता है, वो पैसा कहां से आता है? विधायकों को खरीदा जाए उसमें पैसा देना पड़ता है, वो पैसा कहां से आता है? चुनाव के वक्त जो पैसे लौटाए जाते हैं, जो 5 राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, इसमें भी तकरीबन 5,000 से ज्यादा, 5,000 करोड़ से ज्यादा रकम इस दौर में पकड़ी गई, लुटाए जा रहे थे। ये पैसा आता कहां से है? इसी को लेकर electrolbond जब लाया जा रहा था, अगर आप 2018 में चले जाइएगा, इलेक्शन कमीशन विरोध कर रहा था, आरबीआई विरोध कर रहा था, सुप्रीम कोर्ट विरोध कर रहा था, यानी इस देश के भीतर में कोई संस्था ऐसी नहीं थी जो इसके साथ खड़ी होती, लेकिन पार्लियामेंट खड़ा था और पार्लियामेंट उसके भीतर तमाम वह पॉलिटिकल पार्टी जो आज के दौर में सोच रही है, हमने तो ऐसा सोचा ही नहीं था कि खेल क्रोनी कैपिटलिज्म का electrolbond के जरिए ऐसा हो जाएगा जिसमें पैसा कौन दे रहा है इसका नाम ही नहीं आएगा और राजनीतिक तौर पर पॉलिटिकल पार्टी को पता चल ही जाता है कि कौन दे रहा है अगर वो सत्ता में है, क्योंकि जानकारी एसबीआई के पास होती है। अब सवाल यह है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से कहा कि आप हमें जानकारी दीजिए, तो सुप्रीम कोर्ट यह बात अगर एसबीआई से कहती, स्टेट बैंक से कहती, तो उसके पास तो सारे नाम हैं। और ध्यान दीजिए तो इस ये पहला मौका नहीं है जब चीजें टाली गई। जिस वक्त रंजन गोगोई थे उस दौर में भी ये चीजें टाली गई थी, इस दौर में भी चीजें क्या टाली जा रही है? क्योंकि चुनाव आयोग जब पॉलिटिकल पार्टी से कहेगा आप हमें बताइए, तो वह जानकारी दे देंगे, उनके पास इतनी रकम डोनेशन की आई है, किसने दी वो कहेंगे हम नहीं जानते हैं, इसके लिए आपको एसबीआई के पास जाना होगा, हमें तो जानकारी नहीं है। और यही बात सुप्रीम कोर्ट के भीतर उठी थी कि जो पैसा देता है उसी को राजनीतिक लाभ सत्ता पहुंचा देती है, और यह क्रोनी कैपिटलिज्म की नई पॉलिसी नीतिगत डिसीजंस लिए जा रहे हैं। यह फैसला भी सुरक्षित रखा गया, रुक गया, क्योंकि भारत के भीतर में अगर यह ट्रांसपेरेंट हो जाए कि किस कॉरपोरेट ने, किस बिजनेस पर्सन ने, किस इंडस्ट्रियलिस्ट ने पैसे दिए और उसको उसकी एवज में कितना लाभ मिला, तो सब कुछ इस देश के सामने आ जाएगा कि यह शख्स सत्ता के साथ किस रूप में खड़ा है। और जनता से पैसा लेकर वो कॉरपोरेट अपने प्रोडक्ट को बेचकर या अपनी सेवा को देकर जो लाभ कमाता है उसमें कितना बड़ा हिस्सा सरकार को देता है और सरकार उसकी एवज में उसके लिए किस तरीके से एनओसी उसको दे देती है तमाम बिजनेस धंधों के लिए। ये बात सामने क्यों नहीं आई? इसमें भी तीन चार चीजें बड़ी महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि एडीआर का कहना है कि इससे पहले उन्होंने आरटीआई के जरिए इलेक्शन कमीशन से भी पूछा था और इलेक्शन कमीशन ने जानकारी दी कि हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टी से जब कहा तो उनके जो जवाब आए हैं वो हम आपको बता देते हैं। और इलेक्शन कमीशन ने जो जवाब दिया उसमें दरअसल उन पॉलिटिकल पार्टीज ने जवाब दिया था जो कि electrolbond के पात्र ही नहीं थे, यानी जवाबदेही क्या इलेक्शन कमीशन की नहीं, सुप्रीम कोर्ट की नहीं, और एसबीआई ऐसा पार्लियामेंट से नियम बना दिया गया कि कोई तो फिर पता चलेगा कैसे किसने किसको दिया। और क्या यह संभव है कि इस देश के भीतर में आप किसी को पैसा दे रहे हैं और वह चाहेगा कि उसका नाम छुपा रहे, और वो एक दान दे दिया उसने क्योंकि वह उस पॉलिटिकल पार्टी की विचारधारा से बहुत प्रभावित है। यह तो ठीक वैसा ही है जैसे मंदिर में आपने दान दे दिया, जैसे प्रधानमंत्री मोदी ने एक लिफाफा दिया, उस लिफाफे में क्या था, एक मीडिया ने इसका जिक्र किया कि 21 रुपए थे। इस 21 रुपए का जिक्र congress की नेता प्रियंका गांधी ने कर दिया, तो इलेक्शन कमीशन ने नोटिस दे दिया bjp की शिकायत के बाद, आप ये कैसे कह सकते हैं 21 रुपए थे, और एक रिपोर्ट के आधार पर आप ऐसे कह सकते हैं। तो यानी दान देने की परिस्थिति में भगवान के साथ तो चल सकता है कि आपने क्या दिया, लेकिन जब आप पैसा दे रहे हैं तो क्या वाकई इस देश का कॉरपोरेट इतना दानी है कि वो चाहता ही नहीं है अपना नाम आए, या फिर सौदा पहले हो जाता है कि आप हमको 100 करोड़ रुपया देंगे, 1000 करोड़ रुपया देंगे, उसकी एवज में हम आपको इस रूप में दे देंगे, और फिर वो एसबीआई जाता है और bjp के नाम से मान लीजिए पर्ची कटाई, क्योंकि जो भी पैसा आया है लगभग 14,000 करोड़ से ज्यादा का जो electrolbond लिया गया उसमें तकरीबन 8,000 करोड़ से ज्यादा तो bjp के पक्ष में गया। तो ये सौदा तो पहले हो जाता होगा, ये फैसला भी रुका हुआ है और इस फैसले पर भी सुप्रीम कोर्ट को फैसला लेना है। तो एक रुके हुए फैसले पर फैसला लेना और इंतजार 3 दिसंबर का है कि इसके बाद भारत की राजनीति में क्या व्यापक परिवर्तन आता है। इस बात को समझने के लिए एक तीसरी परिस्थिति निकल कर आती है जो हिडनबर्ग रिपोर्ट के साथ जुड़ी है। हिडनबर्ग रिपोर्ट को अगर परखिएगा जो जनवरी के महीने में आई थी, उस दौर को याद कीजिए तो उसमें अडानीस के कंपनियों का हवाला देते हुए बाकायदा जानकारी दी गई थी कि कोयला आयात में कैसे अकथित अनियमितता बरती जा रही है। और इसी को जब आगे बढ़ाइएगा तो पिछले महीने फाइनेंशियल टाइम्स ने एक रिपोर्ट छापी, उसने बताया कैसे कोयला आयात किया जाता है, कैसे मॉरिशस के रूट से आता है, कैसे उसकी कीमत यहां बढ़ जाती है, भारत में कीमत बढ़ती है तो कंज्यूमर पर कितना प्रभाव पड़ता है। और ये बातें होते होते और फिर 17 नवंबर को, जो पिछले दिनों दो दिनों पहले की बात है, एक राइटर्स ने रिपोर्ट दी और उसमें बताया कि जो डीआरआई है, जो भारत में इकोनॉमिक ऑफेंस पर नजर रखता है, उसने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि निचली अदालत ने इससे पहले एक फैसला दिया था अडानी कंपनियों के हक में, जिसमें अधिकारियों को सिंगापुर से साक्ष्य जुटाने से रोकने की अनुमति अडानी कंपनी को दी गई थी। अब आप कम से कम इसको हटा लीजिए क्योंकि गड़बड़ियां तो हो रही हैं। और अडानी कंपनी या हिडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर भी अगर जनवरी के बाद से तारीख दर तारीख को देखिएगा तो पहले राउंड में सेबी ने चीजें टालनी शुरू की और सेबी ने जब टालनी शुरू की और जब आखिर में 6 महीने के बाद सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के पास आ भी गया तो फिर सुप्रीम कोर्ट में वो तारीख तब्दील होने लगी। अक्टूबर में कभी 15 अक्टूबर, कभी 18 अक्टूबर, कभी 30 अक्टूबर, लेकिन अब नवंबर का महीना है, नहीं, इंतजार 3 दिसंबर का है। 3 दिसंबर के इर्द गिर्द क्या ये तीनों मामले इस तरीके से घुमड़ रहे हैं जहां पर पहली बार सुप्रीम कोर्ट को भी इस देश की जनता के राजनीतिक निर्णय का इंतजार है? भारत की राजनीति या भारत के भीतर फैसले ऐसे तो नहीं हुआ करते थे और इस तरीके से कोई रुकता या इंतजार भी नहीं करता था। तो क्या भारत में जो अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस को लेकर अभी तक यह सवाल उठता रहा कि तमाम इंस्टीट्यूशंस को प्रभावित किया गया है लेकिन अदालती कार्रवाई उससे पूरे तरीके से मुक्त है, तो इस प्रक्रिया में राजनीतिक घटनाक्रम को भी अगर आप परखिएगा तो हो सकता है आपके जहन में मनीष सिसोदिया का मामला भी आ जाए। जब आखिरी दिन सुनवाई हो रही थी तो उस वक्त जजेस ने 10 मिनट का वक्त मांगा और कहा हम फैसला सुनाएंगे, लेकिन 10 मिनट के बाद आए तो बेल तो दूर की बात है और एक ऐसी परिस्थिति में चीजों को ला दिया कि किसी भी हालत में मई 2024 से पहले यह जेल से बाहर ना निकल पाए। तो क्या 2024 का चुनाव इस देश में सब कुछ तय करेगा? और उससे पहले 3 दिसंबर यानी 5 राज्यों के चुनाव उस 24 के लोकसभा चुनाव को प्रभावित करने वाला सबसे बड़ा राजनीतिक धमाका होने वाला है। इसीलिए 3 दिसंबर का इंतजार है। और राजनीतिक धारा के अनुकूल इस देश में इंस्टीट्यूशंस चलते हैं, राजनीतिक धारा के अनुकूल इस देश में फैसले आएंगे, राजनीतिक धारा के अनुकूल इस देश में फैसले सुरक्षित रखे जाएंगे। और राजनीतिक तौर पर जनता जब जागृत होगी और वह सवालों को उठाएगी और ऐसे ऐसे मुद्दे जब सत्ता को कटघरे में खड़ा करेंगे तब फैसले आने शुरू होंगे। तो क्या 3 दिसंबर का इंतजार इसी बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट के भीतर है? क्योंकि electrolbond पर फैसला सुरक्षित रखना और जिस दिन फैसला सुरक्षित रखना उसके चंद घंटों के बाद इस देश में electrolbond की फाइल दोबारा से खुल जाना कि अब आप जाइए और 6 तारीख से लेकर 20 तारीख यानी कल तक आप electrolbond खरीद सकते हैं। यानी जो मुद्दा सवालों के घेरे में है और कॉन्स्टिट्यूशनली पीठ उसका अध्ययन कर रही है, संवैधानिक तौर पर इसको आगे रखा जाए या रोक लिया जाए, फैसला सुरक्षित है, लेकिन electrolbond आज भी बिक रहे हैं, खरीदे जा रहे हैं, लेकिन उनके नाम सामने ना आए इसकी पूरी व्यवस्था की गई है। और जिस दौर के भीतर में जब सुप्रीम कोर्ट उन फाइलों को खोलकर देख रही है, जिसका जिक्र सुप्रीम कोर्ट में भी हो रहा है कि उस वक्त तो हमने विरोध किया था, उस वक्त तो बाकायदा इलेक्शन कमीशन ने भी कहा था ऐसे तो बड़ी मुश्किल होगी, मनी लॉन्ड्रिंग रुकना मुश्किल हो जाएगा, फेमा का कानून आप कमजोर कर रहे हैं, IT act आप कमजोर कर रहे हैं, तो क्या यह सब कुछ उन लोगों के लिए है जो दान करने वाले हैं? दान देना या रिश्वत देना, और रिश्वत के जरिए अपने अनुकूल नियमों को लागू करवा देना, अपने बिजनेस और धंधों के लिए सरकार द्वारा नियम बनवा देना, क्या यह स्थिति है? यह स्थिति तो है। तो आखिर के तीन बड़े सवाल, क्या भारत की राजनीति को वाकई महाराष्ट्र के भीतर का राजनीतिक फैसला जो था, अगर उस पर सुप्रीम कोर्ट कल फैसला सुनाएगा और स्पीकर की रिपोर्ट के बाद, तो एक झटके में महाराष्ट्र इलेक्शन की तारीख भी लोकसभा चुनाव के साथ खड़ी हो जाएगी? यह पहला सवाल है। दूसरा सवाल, कॉरपोरेट और शेयर बाजार और वहां पर मैनिपुलेशन की स्थिति, अगर यह सारी चीजें एक झटके में नजर दुनिया भर के अखबारों को आने लगी तो भारत के भीतर इस पर खामोशी क्यों बरती गई? और अगर इस पर फैसला आता है तो एक झटके में शेयर बाजार के भीतर का मैनिपुलेशन भी इस बात को इंगित करेगा जो लगातार शेयर बाजार दिखाता है कि अब इतने हजार के ऊपर चले गए, अब साठ हजार पार कर चुके हैं। यह परिस्थिति और आने वाले वक्त में अस्सी हजार हो जाएंगे और वो इकोनॉमी का जो पूरा माप केंद्र है वह शायद खोखला साबित हो जाएगा। और तीसरा सवाल उस electrolbond से जुड़ा है जिसमें इस देश की जनता को ही नहीं पता चले कि कौन पैसा देता है और किसके अनुकूल सरकार नीतियां बनाती है और वो पैसा क्यों देता है। दान तो नहीं देता होगा। तो क्या ये बात जब सामने आएगी तो एक झटके में भारत की राजनीतिक सत्ता और कॉरपोरेट के पैसे का मिला-जुला चेहरा सामने आ जाएगा? पता नहीं 3 दिसंबर को 5 राज्यों में क्या होगा, पता नहीं इन 3 राज्यों में ताकत किसकी बढ़ती है, लेकिन यह तो पता है कि कब तक इस मामले को टाला जाएगा, क्योंकि एनसीपी से निकले हुए अजीत पवार जो bjp की नजर में 24 घंटे पहले तक भ्रष्ट थे, वह डिप्टी सीएम बन गए और अब पता चलता है वह भी रूठ कर घर में बैठे हैं, आजकल दफ्तर भी नहीं जाते हैं। लेकिन महत्वपूर्ण वो नहीं है, महत्वपूर्ण उस सिस्टम का है, उस ईमानदारी का है, उस डेमोक्रेसी का है जिस पर आंच लाकर सत्ता आगे बढ़े और जिसके जरिए इस देश के इंस्टीट्यूशन ठप पड़ जाए। और उस दायरे में इस देश की अदालतें भी क्या आ गई है, सवाल यही बड़ा है। और शायद इसीलिए इंतजार सुप्रीम कोर्ट को भी 3 दिसंबर का है, जनता फैसला क्या करती है। तो समझिए चुनाव का महत्व भारत में लोकतंत्र के लिए ही नहीं बल्कि इस देश के कॉन्स्टिट्यूशनली इंस्टीट्यूशंस और जो सिस्टम है उसको भी ईमानदारी के साथ चलाने के लिए होता है। और जनता का चुनावी फैसला भारत के भीतर क्या कुछ कर सकता है, यह सिर्फ इस बात से सोच लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट 3 दिसंबर का इंतजार कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।